एक इंसान घने जंगल में भागे जा रहा था, शाम हो गई थी, अंधेरे में कुवा नहीं दिखा और वो उसमें गिर पड़ा, अब गिरते गिरते मतब नसीब वाला था, नसीब बलवान था उसका, तो एक जुके हुए पेड़ की डाली उसके हाथ में आ गई, डाली पगड कर सोशिल लगा है उपर वाले, अब क्या होगा, अब हाथी का जो पेड़ हिलाना था, उससे मदुमख्या उनने लगी थी, शहद की बून्द टपकने लगी, एक ऐसी बून्द उसके होटो पर आकर गिरी, और शहद गजब का मीठा था, अमृत जैसा स्वाद था, जो उपर वाले का रत पसार हुआ, उपर वाले ने कहा कि मैंने तुमारी पुकार सुनी है बालक, तुम्हें बचाने आया हूँ मेरा हाथ थाम लो, इंसान ने कहा जी बस आया, ये एक बून्दों को चाटने में लगा रहा और उपर वाले का रत वहां से निकल लिया, अर्था जो पेड़ को उखाडने में लगा हुआ है शेहद की बूंदे समझ गया होंगे संसार में जो सुख है वो जिसके कारण इंसान खत्रों को भी अंदेखा कर देता है ऐसी सुख के माया जाल में अगर फसा भईया तो उपर वाला भी उसे बचा नहीं सकता सलाम दुआ वनकम प्रणाम सत्स्रीयकाल केम छो सारू छे अमद्वाया दाखुई मारू छे अर्चना की वर से गुद मॉर्निंग